अस्सलाब आलेकों दूर्स वैं वनने सीर्यों राप दीख रहे हैं Android उर्दु बीप चैनल आज मैं आप लोग को बताऊंगा how to create treasure NFT account आज मैं आप लोग को guide करूँगा कैसल में treasure NFT को आप लोगों ने step by step like कैसे create करना है कैसे वो जो important उनके अंदर setting होती है वो कैसे आप लोगोंने on करी है और back in पे फिर मैं आप लोगों को बताऊंगा कैसल में आप अपने ट्रेशन NFT में deposit कैसे करेंगे तो अगर आप ये वीडियो यहां से लेकर like start से लेकर end तक पूरी देख लेंगे तो आप लोगों को ये मुकम्मल जानकारी मिल जाएगी कैसल में ट्रेशन NFT का एक मुकमल एकाउंट रहें वो कैसे बनता है और आप लोग कैसे करेंगे तो यहांवी तो मैं आप लोग को फुल गाइड करने वाला हूँ कैसल में ट्रेशन NFT का एकाउंट कैसे बनता है बेसिकली जैसे एक लिंक मैं वीडियो के नीचे दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में जैसे आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप बेसिकली इस पेज पे आ जाएंगे आप यहाँ पे देख सकते हैं ट्रेश्रे ripped company जो है आपको एक mail जो हुआ Pacific कर लेती उसमें हो यहां पे आप लोग उने पूट करना होता है तो आप लोग ने जी मिल में जाना है और यहां पर आप लोग उने वर कोड जो हैँ वह यहांसे। मैं च्रेस्वं करने हूँ उसके बाद मैं जैसे यहाँ पर refresh कर लेता हूँ आप यहाँ पर देखेंगे कि मुझे ट्रेशन NFT की तरफ से एक mail आया होगा उसमें basically एक code होता है और आप code जैसे वो put करेंगे मैं आप लोग को कर के दिखाता हूँ सो यहाँ भी आप दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर मुझे code आ गया है लाइक यह code आप चेक कर सकते हैं 786-697 तो आप easily यहाँ पर यह code डायल कर लेंगे लाइक 786-697 उसके बाद आप लोगों ने यहाँ पर referral code में आप लोगों ने यह digit जो हैं लाजमी लिकने हैं इनको note कर लें W41R2 और जैसे आप sign up पर क्लिक करेंगे तो आप easily इस page पर आ जाएंगे तो आप लोगों ने I'm not reboot पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आप लोगों का easily account जो है वो बन जाएगा उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं यह successfully हो गया है आप easily अपना password इन में save कर लेंगे और यहाँ पर जैसे आप my पर क्लिक करेंगे तो my पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा account जो है वो बन चुका है आप बेसिकली यह ID जो है यह आप लोगो Google Play Store में इनका एक app भी है अगर मैं यहाँ पर आप लोग को बता दू तो यह मैंने app जो है यहाँ पर इनका जो है वो download किया है आप यहाँ पर देख सकते हैं तो मैं यहाँ पर क्लिक कर लेता हूँ यह ID मैं यहाँ पर इनका officially like जो इनका app है आप लोग Google Play Store से यह download करेंगे तो मैं यहाँ पर यह ID जो है वो login कर लेता हूँ तो same process जो अभी मैं आप लोग को दिखाऊंगा कैसल में इनकी setting कैसे की जाती है यह सारे permission आप लोग ने इनको allow करने है उसके बाद मैं my पर click कर लेता हूँ यहाँ पर आप देख सकते हैं तो मैं जैसे माई पर click कर लेता हूँ यहाँ पर आप लोगों ने पहले account बनाना है जैसे आप account बनाएंगे आप लोग को पता होगा कि मेरा username क्याता, password क्याता वो यहाँ पर आप लोग को paste करेंगे जैसे आप username और password पूट करेंगे कोशिश करें कि आप याद करके यहाँ पर सही डाला करें उसके बाद जैसे आप login पर click करेंगे तो आपका यह account जो है इस app में जो play store भी इनका officially तोर पर है इसमें आप login कर पाएंगे आप easily इनको google chrome में भी चला सकते हैं same to same इनका interface है उसके बाद आप my पर click करेंगे my पर click करने के बाद जैसे आप account open करेंगे तो company की तरफ से 150 डालर जो है जो कि 3 दिनों के लिए trial fund होता है वो आप लोग को मिल जाता है जो कि 3 दिनों के बाद यह फिर back होता है सिरफ आप लोग को समझाने के लिए कि यह company आप लोग को दे रहे होती है कि आप असल में इन पर काम कैसे करेंगे वो सारे चीज़ आप लोग को दिखा देता हूँ तो सबसे पहले आप लोग ने क्या कर रहा है कि इसमें आप लोग ने google bond करना होता है तो यहाँ पे आप लोग ने तोड़ा सा स्क्रोल डाउन करना है और यहाँ पे आप लोग को एक सैटिंग जो है वो मिल जाएगा सिम्बल सा आप यहाँ पे क्लिक करेंगे यहाँ पे क्लिक करने के बाद इनके साथ google authenticator आप लोग ने link करना होता है सो अब मैं आप लोग बताता हूँ कि यहाँ पे आप लोग ने google bond आप लोग दिख रहा है यहाँ पे not bond लिका हुआ है आप simple सा यहाँ पे क्लिक करेंगे और basically google authenticator आप जो है वो आप लोग ने download करना है यहाँ पे play store से मैंने इनको download किया है simple सा आप इनको download करेंगे यह security के लिए सबसे best app माना जाता है तो simple सा आप इनको open करेंगे अब आप लोग ने इस app के साथ treasure NFT account वो कैसे link करना होता है get started पे click करेंगे यहाँ पे आप लोग को mail दिख जाएंगे अगर आपके mobile में ज्यादा email हुए तो simple सा आप लोगों ने उसी mail को choose करना है जिस पे आपने like treasure NFT account बनायता है ताकि आप लोग को असानी हो मैं यहाँ पे click कर लेता हूँ उसके बाद मैं continue कर लेता हूँ तो जैसे दोस्तों आप continue करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने already's में और बनाये थे तो आप लोगों ने simple सा क्या करना है कि यहाँ पे plus पे click करना है inter setup key पे आप लोगों ने click करना है और जैसे आप click करेंगे तो account name में यहाँ पे सबसे पहले आप लोगों ने treasure NFT का name दे देना है ताके कल को आपको याद हो तो मैं यहाँ पे जैसे ट्रेशन एनिफटी दे लेता हूँ मैं आप लोग के सामने करना हूँ आप लोगों ने same यही process करना है उसके बाद यहाँ पे यह जो key आप लोग डालेंगे वो back in पे आप लोगों ने यहाँ से जो हैं वो pick करना है आप यहाँ पे देख सकते हैं कि की आप लोग को मिल जाएगा simple सा मैं copy कर लेता हूँ और मैं यहाँ पे इनको paste कर लेता हूँ तो जैसे आप paste करेंगे add करेंगे तो basically आप देख सकते हैं कि यहाँ पे यह add हो गया है यहां पर आप देख सकते हैं अब मज़े की बाद यह है कि यह एक टैमर होता है यह टैम आप लोगों ने देखना होता है कि जैसे यह खतम होता है तो आप लोगों ने नहीं देना यह जब नियू स्टार्ट होता है तब आप लोगों ने code put करना होता है so basically मैं बैक जाता हूँ बैक जाने के बाद आप यहाँ पे Google Authenticator यह email आप लोगोंने पहले email पे get पे click करना है आपके mail पे एक code जो है वो send किया जाता है तो मैं यहाँ पे आप लोगों को करके दिखाता हूँ मैं यहाँ पे जैसे mail पे click करूँगा मैं तोड़ा सा इनको refresh कर लेता हूँ उसके बाद यहाँ पे एक mail आया होगा Trashland NFT के like company से उसमें code होगा आप लोगोंने वो code जो है वो put करना है उसके बाद आप लोगोंने Google Authenticator का code भी यहाँ पे paste करना होता है तब ही आपका यह app जो है आपके account के साथ लिंक होगा तो चलो मैं यहाँ पे तोड़ा सा wait करता हूँ net का मेरे ख्याल में तोड़ा सा issue है मैं आप लोगों को करके दिखाता हूँ आप यहाँ पे देख सकते हैं मुझे mail आगिया है आप यहाँ पे देख सकते हैं वो यहाँ पे आप लोगों ने add करना है so 654,482 मैं जैसे यहाँ पे देता हूँ like 654,482 आप लोगों ने यहाँ पे देखना है कि जो code आप डाल रहे हैं वो बिल्कुल सही हो so मैं यहाँ पे यह डाल लेता हूँ और यहाँ पे मैं save कर लेता हूँ so जैसे आप save करेंगे तो आपका यह Google Authenticator जो है वो इनके साथ bond हो जाएगा यह दूसरी setting है अब तीसरी setting जो है वो आप लोगों ने इनके साथ जब आप इनसे withdraw लेते हैं तो आप लोग इनके साथ अपना account जो है वो attach करते हैं तो वो भी मैं आप लोग को दिखाता हूँ यहाँ पे आप लोगों ने क्या करना है कि यहाँ पे आप लोग assets पे click करेंगे assets पे click करना है assets पे click करने के बाद basically आप यहाँ पे देख सकते हैं कि दो address हैं आप TRC 20 का भी दे सकते हैं आप BAPE 20 Binance Chain का भी दे सकते हैं आप लोगोंने make sure करना है कि आपने जब इनमें आप deposit करेंगे तो आप लोगोंने same वही address वो आप लोगोंने विड्रा के लिए भी लगाना होता है यह ना हो कि आप लोग deposit इनमे TRC 20 में करें और आप इनसे विड्राज आप 20 का लगा है ऐसे नहीं चलता क्योंकि बेक इन पीन का एक update आया है मैं आप लोगों को करके दिखाता हूँ क्या आप लोगोंने करना है क्या आप लोगोंने setting पे क्लिक करना है setting पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं TRC 20 है तो आप लोगोंने TRC 20 को क्लिक करें आप देख सकते हैं यहाँ पे wallet address उसके बाद login पासवाड आप देंगे और email अपना put करके जैसे get पे क्लिक करेंगे तो आपके mail पे एक code जाएगा उसके बाद Google Authenticator का जैसे code देंगे तो आप easily अपना यहाँ से अपना जो withdraw address होता है वो भी आप verify कर सकते हैं वो आप लोगोंने कैसे निकालना है आप लोगोंने अपना Binance account जैसे वो open करना होता है wallet पे क्लिक करना है उसके बाद जैसे आप wallet पे क्लिक करेंगे deposit पे क्लिक करेंगे और deposit पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोगोंने सर्च करना है USDT यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे जैसे मैं USDT सर्च कर लेता हूँ तो आप लोगोंने simple सा आप इस page पे आ जाएंगे Tron का आप लोगोंने लेना है TRC20 का जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप simple सा यहाँ पे यह address copy करेंगे जैसे मैंने copy किया back जाओंगा और यह address आप लोग यहाँ पे paste करेंगे basically उसके बाद आप लोग लोग इन password देंगे जो आप लोग का treasure NFT का जो आप account बना रहते हैं अपना password देंगे email यहाँ पे जैसे get पे click करेंगे तो आपके mail पे code जाएगा वो यहाँ पे paste करेंगे google verification पे आप google authenticator चे code लेंगे और जैसे आप confirm करेंगे तो आपका यह address भी dry address भी इनके साथ like patch हो जाएगा इनके साथ attach हो जाएगा आप दोस्तों मैं आप लोग को बताता हूँ यह मैंने दो setting आप लोग को बताई आप मैं आप लोग को बताता हूँ कि असल मैं आप इनमे deposit कैसे करेंगे deposit आप easily जैसे जो है scroll down करेंगे यहाँ पे आप लोग को deposit का section मिल जाएगा आप simple सा यहाँ पे click करेंगे यहाँ पे click करने के बाद दो chain आप लोग को मिल जाएगे simple सा आप यहाँ पे click करेंगे tron पे click करेंगे so जैसे आप tron पे click करेंगे आप Binance like web 20 से भी कर सकते हैं so मैं यहाँ पे आप लोग को तो आप लोगोंने क्या करना है कि wallet में जाना है और wallet में जाने के बाद आप easily spot पे क्लिक करेंगे और यहां पे आप देख सकते हैं कि मेरे पास इसमे 51 डालर है तो अगर आप इसमें 50 डालर करना चाहते हैं तो आपके पास आपके wallet में 51 डालर होने चाहिए क्योंकि एक डालर ज आप लोगों ने यहां से copy किया था जो कि यहां पर यह address उन्होंने दे दिया है तो आप easily यहां से इनको copy करेंगे मैं back जाता हूँ, back जाने के बाद यहां पर हम इनको डालर जो हैं, वो send करने वाले हैं उसके बाद network आप लोग जो हैं इनका fees है, simple सा आप लोगों ने भी drop e click करने है, so जैसे आप भी drop e click करेंगे यहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर like मैं तोड़ा सा क्योंकि मेरे पास fund कम है, मैं spot wallet में पूरा करके आप लोग को check कराता हूँ so यहां पर आप देख सकते हैं, मैंने okay किया इसमें आप लोग अपना address कैसे लगाएंगे, इसमें deposit कैसे करेंगे, उसके बाद मैं यहां पर इनका password देता हूँ और यह मेरा deposit जो है, इसमें successfully add हो जाएगा, आप यहां पर देख सकते हैं, कि यहां पर मैंने exchange से विड्रा लगा लिया है यह 51 डालर मैंने यहां से send किया है, जो कि मेरे account में 50 डालर जो है, वो चले जाएंगे मैं view history पे click कर लेता हूँ, और यहां पर आप देख सकते हैं, जैसे यह like पूरा हो जाता है, तो मैं आप लोग को यह जैसे successfully हो जाता है, मैं आप लोग को कर लिया है उपर आप लोग को notification भी मिल जाएगा, कि आपका withdraw जो है, वो हमने successfully उसे address पे कर लिया है तो मैं back जाता हूँ, back जाने के बाद मैं जैसे treasure NFT को open करूँगा, तो आप direct आपका level 1 हो जाएगा, जब तक आप deposit नहीं करेंगे, यह account बेखा रहे, आप लोग को deposit इसमें करना होता है उसके बाद आप okay करेंगे, okay करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आप लोग को एक confirmation का, एक message आप लोग को देख जाएगा, आप continue करेंगे तो अब मैं आप लोग बताता हूँ कि असल मैं इन में काम कैसे करना होता है, like my, my पे click कर लेता हूँ और जैसे आप इनको तोड़ा सा refresh करेंगे, तो अब मेरे पास 200 डालर हो गए है तो यह जो 150 company ने दिये थे, यह company 3 दिनों के बाद आप से ले लीती है लेकिन 3 दिनों तक जितनी भी इन पे earning होती, वो आपके account में रह जाती है मैंने इसमें 50 डालर over add कर लिये हैं, तो इसमें काम आप लोगोंने क्या करना है सिंपल सा यह reserve पे आप लोगोंने क्लिक करना होता है आप लोग को 24 गंटों के बाद यहां पे आप लोग को इसमें बताया जाता है कि अगर आप अपने referral code से किसी को like join करते हैं तो आपको 20 डालर जो है, वो reward भी मिल जाता है, मैं इनको cross कर लेता हूँ इसमें यह promotion चलते रहते हैं तो आप यहां पे देख सकते हैं कि हमारे पास 200 डालर है तो आप यहां पे like आप लोग का level 1 है तो आप confirm पे click, यह daily का काम है, आप लोगोंने एक बार इस तरह करना होता है उसके बाद यहां पे जैसे आप इनको click करेंगे, बैक इन पे यह UKX exchange पे list है तो आपको यहां पे एक NFT जो है वो दी जाती है आपके बैक इन पे reservation में जितना भी like मेरे पास 200 डालर ता तो यह auto board ने मुझे 193 डालर की, मुझे जो है NFT दे दी है आपको 200 डालर, 199, 170 की भी मिल सकती है यह auto board देता है, आप लोग confirm करेंगे उसके बाद जैसे आप confirm करेंगे, तो basically यह आप लोग को collector के option में यहां पे आप लोग को मिल जाएगी यह NFT और यह NFT आप लोगों ने पिर sale करनी होती है जैसे आप sale करेंगे, sale करने के बाद आप यहां पे complete पे क्लिक करेंगे और जैसे आप complete पे क्लिक करेंगे तो back in पे यह, okay X exchange पे लिस्ट हो गई है और तोड़ी देर में आप लोग को जो भी आप लोग का मुनाफ़ा होगा, यह देखें यह एक अजार रुपों से भी ज्यादा है, मैं इनको confirm कर लेता हूँ और माई पे जैसे में क्लिक करूंगा तो basically आप देख सकते हैं कि मेरा यह डालर जो है मेरे बढ़ गए तो आप लोगों ने daily ऐसे करना है, कोशिश करें कि जब आप account बनाएं तो यहां referral पे क्लिक करके यहां पे आप लोगो एक link मिल जाता है, इस link से जितने भी बंदों को अपने प्यारों को दोस्तों को जोईन कराते हैं उनका भी आप लोगो पिर commission मिलता है, so मैं उमीद करता हूँ कि आप लोगो यह idea यह video पसांद आई होगी वीडियो मुझसे तोड़ी सी लंबी होगी, लेकिन यह काफी जानकारी की वीडियो थी वीडियो लाइक करे, शेयर करे, चैनल भी सबस्क्राइब कर ले, ताके आने वाली दिनों में आपको और मुबाइल एंट टिकनलोजी के टिप्स एंट्रिक्स डेली वेसिस पे यूट्यूब में मिलते रहे हैं, शुक्रिया